जबरन किस किया तो काट दिये होन इजद बचाने के लिए दरिंदे से भिड़े पुलिस ने कटे होट को पैकेट में किया सील महिला की हिम्मत ने बचा ली असमर मेरट में एक लड़की ने अपनी इजद बचाने के लिए कमाल की हिम्मत दिखाई उसमें उस वक्त इतनी हिम्मत आ गई कि उसने उस दरिंदे के होट को काट कर उसके मुह से अलग कर दिया जिसे पुलिस ने बाद में पैकेट में सील किया और ले कर गई जी हां उस लड़की ने उस दरिंदे के होट को ना सिर्फ दाथ से काट कर निशान बनाए बलकि ऐसा काटा कि उसका होट उसके चहरे से ही अलग हो गया मामला थाना दौरौला थानकशेत्र के एक गाउं का है जहां एक महिला ने बताया कि शनिवार की दोपहर वो अपने खेत पर काम कर रही थी आसपास कोई नहीं था तभी पीछे से आकर किसी ने उसे पकड़ दिया लड़की को समझ नहीं आया कि ये कौन है और वो चिल्लाने लगी तभी आरोपी ने उसका मुँ धबा लिया और खेत की और घसीट ले गया महिला ने बताया कि उस हैवान ने उसके कपड़े तक फालने शुरू कर दिया और चिल्लाने पर जान से मारने की धमकी देने लगा महिला ने आरोपी को धक्का देने और खुद को बचाने की तमाम कोशिशे की लेकिन घबराहट के चलते उसका शरीर मानु सुन हो गया था ऐसे में जैसे ही आरोपी अपना होट महिला के चेहरे की तरफ लाने लगा उस महिला ने इतनी जोर से काटा कि उसका होट कट कर अलग हो गया इसके बाद आरूपी दर्द से तड़प कर चिलाने लगा, वहीं महिला ने भी जोर-जोर से चिला कर आसपास के लोगों को इकठा करना शुरू कर दिया महिला का आरोप है कि इसके बाद भी आरोपी ने उसे जान से मारने के धमकी दी लेकिन चिलाने की आवास सुनकर गाउं के लोग मौके पर पहुँच गए इन सभी ने उस दरिंदे को पकड़ा और महिला ने ये भी बताया कि आरोपी ने अपना नाम मोहित सैनी बताया है महिला की माने तो आरोपी ने अपना नाम बताते हुए अपना पता मोहला अंदावली रोड थाना इंचौली बताया है इसके बाद महिला ने आरोपी को पुलिस के हवाले कर दिया और कारवाई की मांग की पुलिस ने शिकायत दर्च की और मौके पर पहुँचकर कटे हुए होट को पैकेट में सील किया पुलिस की माने तो उन्होंने हर एंगल से इस मामले की जाच शुरू कर दी है आरोपी इस गाउं में किस मकसद से आय था और ये दोनों आपस में एक दूसरे को जानते हैं या नहीं इन सब एंगल्स की भी जाच की जा रही है लेकिन जिस तरह महिला ने उस दरिंदे से भिड़कर अपनी इज़त बचाई इसकी चर्चा पूरे गाउं में हो रही है मेरट से निउस टाइम नेशन के लिए खुर्शीत खान राज्यों के साथ शाहरुक सैफी और आसिफ सैफी की रिपोर्ट